uttarakhand में हो रही भारी बर्फबारी की मुसीबत ने सरकार के खिलाफ विपक्ष को सवाल उठाने का मौका दे दिया है। पूर्व विधानसभा अध्यक्ष गोविंद सिंह कुंजवाल के बाद अब नेता प्रतिपक्ष इंदिरा हृदयेश ने भी सरकार की तैयारी पर सवाल उठा दिए हैं। नेता प्रतिपक्ष इंदिरा हृदयेश ने कहा है कि मौसम विभाग की चेतावनी से भी सरकार ने सबक नहीं लिया। इतनी भारी बर्फबारी होने के बाद भी सरकारी मशीनरी और बर्फीले इलाकों पर नहीं लगाई जा रही है। तो आज भी प्रदेश के कई जिलों में कई मोटर मार्ग और संपर्क मार्ग बंद हैं। कई गांवों का संपर्क टूट गया है और बिजली पानी की समस्या से लोगों को दो चार होना पड़ रहा है। तो uttarakhand में बर्फबारी का दौर लगातार जारी है और इस बर्फबारी के चलते अब कहीं ना कहीं विपक्ष को मौका मिल गया है सरकार को घेरने का और ऐसे में सवाल पूछे जा रहे हैं कि आखिरकार बर्फबारी को लेकर जो तमाम इंतजाम किए जाते हैं ताकि जो गांव से गांव का संपर्क है वो ना टूटे और लोग अपनी रोजमर्रा की जो चीजें हैं, जो सुविधाएं हैं, उनको आसानी से ले पाएं, ऐसे में क्या उनके लिए व्यवस्था की गई है? तो सरकार पर यह तंज यहां पर कसा गया है नेता प्रतिपक्ष इंदिरा हृदयेश के जरिए। तो लगातार बर्फबारी का आलम जारी है uttarakhand में, लेकिन राहत वहां पर कोई नहीं मिल रही और ऐसे में अब विपक्ष के जरिए से सवाल सरकार पर कि आखिरकार आपकी तैयारी क्या।
बर्फबारी है, उस बर्फबारी का मौसम विभाग ने चेतावनी भी दे दी थी, तो उसकी तैयारी करनी चाहिए। तैयारी तो तब करें जब caa को समझाने से फुर्सत हो। तीन करोड़ घरों में जाना है, अरे ऐसा बिल लाई क्यों जिसे समझाना पड़े, लोगों की समझ में क्यों नहीं आ रहा है। अब मुझसे तो कल बहुत से लोगों ने अलग-अलग बात कही, उन्होंने कहा ये बिल मुस्लिम विरोधी नहीं है, दलित विरोधी भी है।
इतनी बर्फ की उम्मीद नहीं थी, इस समय बर्फबारी हुई है। हम uttarakhand को अपना विंटर डेस्टिनेशन बनाना चाहते हैं और इससे चमोली में, पिथौरागढ़ में, अल्मोड़ा में, नैनीताल में, मसूरी में काफी यात्री पहुंचा है और हम चाहते हैं कि यहाँ पर बर्फ से जुड़ी हुई जो क्रीड़ाएं हैं उनको भी यहाँ संपन्न किया जाए और स्कीइंग को भी प्रमोट किया जाए। उसके लिए हम कटिबद्ध हैं।
तो सत्ता पक्ष और विपक्ष के सवाल जवाब यहाँ पर वार पलटवार का दौर अभी फिलहाल शुरू हुआ है। अ, मौका कहीं ना कहीं यहाँ पर बैठे बिठाए बर्फबारी ने दे दिया है कि आखिरकार विपक्ष सत्ता पक्ष को कैसे घेर सकता है।